हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Targetwithvikash में। दोस्तों आज आपके लिए SSC GD यानी कि 2022 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है कि आज की 2022 में सबसे बड़ी भर्ती आपकी भारी पदों को लेकर आई है SSC GD की 2022 में। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि आपके पद जो है चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पद आपके आज से जो जारी हो गए हैं, नोटिफिकेशन आ चुका है आप लोगों का। अब यहाँ पे मैं बताऊंगा आप लोगों को योग्यता इसमें क्या ली जा रही है, आयु में कितनी छूट मिली है कि नहीं मिली है, फॉर्म कब से ऑनलाइन होना स्टार्ट हो जाएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और अधिक से अधिक शेयर कर दें। पूरी डिटेल से बात करेंगे अच्छे से, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा अवसर आ गया है सिलेक्शन लेने का। इस अवसर को हाथ से नहीं जाने देना है, ठीक है। चलिए बोलिए सभी लोग एक साथ ओम नमः शिवाय और लगाते हैं जोर सा नारा ओम नमः शिवाय का और करते हैं काम चालू। देखिए दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि सबसे स्पेशल बात तो ये है कि इस मोदी सरकार में जो है आप लोगों के लिए आयु में जो काफ़ी बच्चों की मतलब वो उत्साहित हो गए थे कि अरे बिल्कुल निराश हो गए थे कि वो क्या करें, उनकी एज निकल गई है और कोई उनको वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। तो उनको सबसे पहले आप लोगों के लिए खुशखबरी की बात बता दें कि आप लोगों के लिए एज की छूट मिली है। एज की छूट मिली है, कितनी छूट मिली है तो यहाँ पे देखेंगे कि हमने लिख रखा है, आप लोग देख रहे होंगे किस किसको किसको मिली है। तो एज की छूट आपको तीन वर्ष की मिली है। कितने? तीन वर्ष की एज की छूट मिली है। और किसको किसको मिली है? जनरल को भी मिली है, ओबीसी, एसटी, एससी मिल, यानी कि सभी को तीन वर्ष की एज की छूट मिली है। यानी कि जो बच्चे छब्बीस साल के हो गए थे और कह रहे थे फॉर्म नहीं डाल पाएंगे, तो वो लोग भी मान लीजिए छब्बीस साल वाले भी डाल सकते हैं फॉर्म में, ठीक है। तो आपकी जो एज की काउंटिंग होगी वो एक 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 दो हज़ार तेईस से काउंटिंग होगी। कब से? एक एक दो हज़ार तेईस से काउंटिंग होगी एज की, ठीक है। तो आप लोगों की सबसे बड़ी खुशखबरी तो एक होगी कि ये तीन वर्ष की एज की छूट मिल रही है। और आप लोगों को ध्यान देना है कि आपके जो पद हैं SSC GD के कितने पद हैं, तो ये पदों की संख्या आपके चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पद हैं। और फिर बात कर लें आयु की के लिए हो गई योग, यहाँ योग्यता तो आप लोगों को पता ही सेम है, लेकिन इसमें कुछ चेंजेस हुई हैं। क्या चेंजेस हुए हैं? जो आपका पेपर होता था पहले पच्चीस पच्चीस नंबर का होता था, जैसे आपसे मैथ पूछी जाती थी तो पच्चीस नंबर की पूछी जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर दिया चेंजेस, अब ये बीस नंबर की कर दी गई है। जी के जी एस आपका पच्चीस का पूछा जाता था, वो कितने का कर दिया गया है? बीस का कर दिया गया है। आपकी हिंदी आपकी पच्चीस नंबर की पूछी जाती थी, वो कितने नंबर की हो गई है? बीस नंबर की हो गई है। और आपकी रीजनिंग आपकी पच्चीस नंबर की पूछी जाती थी तो वो कितने की हो गई है? बीस नंबर की हो गई है। यानी कि ये जो आपका सौ नंबर का पेपर होता था सौ नंबर का जो पेपर होता था वो आपका कितने नंबर का हो गया? अस्सी नंबर का हो गया है, ठीक है। और प्रत्येक गुणे दो, दो से गुणा कर लीजिए, एक क्वेश्चन दो नंबर का है वो कितने का हो गया? 160। और एक प्लस पॉइंट है यहाँ पे देखेंगे, ये ऑनलाइन बेस्ड पेपर होगा। अब किसा ऑनलाइन बेस्ड पेपर होगा, जो लोग ऑनलाइन देने में जिनको दिक्कत होती थी पेपर, अब वो उन लोगों को ऑनलाइन आप लोगों को प्रैक्टिस करना ऑनलाइन, ठीक है। तो ऑनलाइन पेपर होगा, ये ऑफलाइन पेपर नहीं होगा, ठीक है। 160 नंबर का होगा, 80 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, क्लियर। तो आप लोगों के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। और एक बता दें, यहाँ पे एग्जाम डेट की भी बात कर दी गई है, जो आपका इसका एग्जाम होगा, ये संभावित डेट लिख दी गई है कि आपकी जनवरी में इसका एग्जाम हो जाएगा। कब? जनवरी में इसका एग्जाम करा लेंगे, ये संभावित डेट उन्होंने दे दी जनवरी, ठीक है। तो आप लोगों के ज़्यादा नहीं, दो महीने बाद मात्र बचे हैं। आप लोग यहाँ फॉर्म ऑनलाइन करने की जो डेट है आपकी, मैं बता दूँ कब से फॉर्म ऑनलाइन होगा, ये आपका सत्ताईस अक्टूबर यानी कि आज ही से फॉर्म होना स्टार्ट हो गया है ऑनलाइन। और आपका 30 नवंबर लास्ट डेट है। कितनी? 30 नवंबर लास्ट डेट है, क्लियर। तो आपको ये ध्यान रखना है 27 अक्टूबर से 30 नवंबर तक फॉर्म ऑनलाइन होगा। तो आप लोग इसके बीच में फॉर्म ऑनलाइन कर लीजिए और अपनी तैयारी में जुट जाइए। बिल्कुल निसंदेह किसी प्रकार का सारा नोटिफिकेशन आप लोगों आ गया है, मेहनत करिए, जुट जाइए। पहले रिटर्न होगा, फिर फिजिकल होगा आपका, फिर उसके बाद में मेडिकल होगा। तो आप लोगों को इसमें सिलेक्शन लेना है। और आप लोगों के लिए आज मैं शॉर्ट वीडियो बनाया हूं, आप लोगों के लिए एक स्पेशल लॉन्ग वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपका कोई भी क्वेरी है, अगर कुछ भी क्वेश्चन मन में बन रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में करिए, मैं कमेंट का जवाब दूंगा आपको। और उसके प्रति एक मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपका SSC GD के बारे में सारा डाउट क्लियर हो जाए, क्लियर। तो आप लोगों को एक वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।